नमस्कार सभी लोगों को, स्वागत है आप लोगों का आज की क्लास में। हमने जनरल करंट अफेयर्स रिवाइज करने का एक सीरीज़ बनाया था जिसको आप लोगों ने काफ़ी अच्छा रिस्पांस दिया। अब इसके बाद जो सबसे इम्पोर्टेंट जो लास्ट टाइम पे हो जाता है कि हम झारखंड का करंट अफेयर्स रिवाइज़ करें। तो झारखंड का करंट अफेयर्स रिवाइज़ करने के लिए एक सीरीज़ बनाए हैं, इसको आप लोग देखिए और इससे जो क्वेश्चन आएगा ये 2019 से लेके 2020 और 2021, इसमें जो भी इम्पोर्टेंट घटनाक्रम है, जो इम्पोर्टेंट होगा क्वेश्चन उसी को हम लोग लेंगे और फालतू का कोई करंट अफेयर्स हम लोग जनरेट नहीं करेंगे। जो ज़रूरी करंट अफेयर्स है उसको हम लोग पढ़ेंगे और इससे बेनिफिट उठाएंगे और एग्जाम में लिखेंगे। तो चलिए आज का हम लोग पहला क्वेश्चन लेते हैं कि झारखंड को एक भारत श्रेष्ठ भारत प्रोग्राम 2020 में किस राज्य के साथ या किस यूनियन टेरिटरी के साथ पेयर किया गया था, उसका जोड़ा बनाया गया था किस राज्य के साथ? इसका आंसर है गोवा। गोवा के साथ इसका जोड़ी बनाया गया था, जिसमें गोवा में झारखंड का जो जायका है, झारखंड का जो खाना पीना है, यहाँ के स्वीट्स हैं, उनको वहाँ डिस्प्ले किया गया था। तो एक भारत श्रेष्ठ भारत प्रोग्राम 2020 में झारखंड का पेयर गोवा के साथ बनाया गया था। ग्रीन पीस रिपोर्ट के अनुसार एक रिपोर्ट जारी करता है, ये ग्रीन पीस रिपोर्ट उसमें आता है जिसमें बोला जाता है कि कौन सा मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी है और कौन सा कम पॉल्यूशन वाला सिटी है। तो झारखंड में जो झरिया है वो पूरे भारत का सबसे पॉल्यूटेड सिटी है, सबसे ज़्यादा गंदा सिटी झरिया को माना गया है। और इसके लिए कंसिडर किया जाता है, बहुत सारा चीज़ कंसिडर किया जाता है जिसमें कि एटमॉस्फेयर में कितना ज़्यादा पॉल्यूटेंट है उस पर इसको रिपोर्ट को बनाया जाता है। तो झरिया, इसी में धनबाद भी आता है। अब ध्यान रखिएगा कि धनबाद भी सेकंड में आ जाता है, तो झरिया और धनबाद झारखंड का जो मोस्ट पॉल्यूटेड में आ जाएगा। मुख्यमंत्री श्रमिक योजना जो लॉन्च किया गया है झारखंड का, इसका जो सबसे मेन फैक्ट क्या है, what is the key fact related to the scheme मुख्यमंत्री श्रमिक योजना जो झारखंड के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो ये झारखंड सेकेंड स्टेट ही है पूरे इंडिया में जो कि अपने अर्बन पुअर, आपके जो शहरी गरीब हैं उनके लिए एक योजना लॉन्च किया था। सबसे पहले किया था केरल ने, केरल ने एक अपने शहरी गरीबों के लिए एक योजना लॉन्च किया गया था, किया था और झारखंड मात्र दूसरा स्टेट है जिसने ये लॉन्च किया है। तो मुख्यमंत्री श्रमिक योजना जो है वो अर्बन पुअर के लिए है, यानी शहरी गरीबों के लिए ये दिया गया है। बहुत सारी क्राइटेरियाज है, पर आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो इंपॉर्टेंट है उसको हम लोग लेते हुए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि जो सरना कोड है, what is Sarna code resolution जो झारखंड की असेंबली में पास किया गया है, जो संकल्प पास किया गया है, और ये 2021 के जनगणना से किस तरह से रिलेटेड है। तो सरना कोड क्या है? सरना कोड का जो रिजोल्यूशन पास किया गया है इसमें एक मांग है कि सेंसस 2021 में सरना धर्म के लिए एक अलग से कोड बनाया जाए। जैसे कि अगर एग्जाम्पल लीजिए कि हिंदू के लिए अगर एक कोड है, मुस्लिम के लिए दो है, तो बाकी जो धर्म आते हैं उसको अदर्स में डाल दिया जाता है। तो सरना धर्म मानने वाले अदर्स में अपना नाम दर्ज कराते थे। अब ये मांग चल रही है कि सरना के लिए अलग से एक कोड बनाया जाए, तो यही है सरना कोड। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माइनिंग सारंडा फॉरेस्ट में बैन कर दिया गया है। Recently mining has been banned in Saranda forest of Jharkhand. आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि सारंडा है कहाँ। तो इससे एक फैक्ट्स कुछ रिलेटेड हैं सारंडा से, वो क्या-क्या हैं। तो सारंडा फॉरेस्ट जो है सबसे बड़ा साल ट्री का जंगल है पूरे एशिया में। आप ध्यान में रखिएगा कि सारंडा फॉरेस्ट सबसे लार्जेस्ट साल फॉरेस्ट इन एशिया है, तो यही फैक्ट इससे रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, झारखंड गवर्नमेंट ने एक स्कीम लॉन्च किया है, Jharkhand farm loan waiver scheme. जो योजनाओं की एक वीडियो है उसकी एक सीरीज मैंने डाल रखी है, वहाँ पे आप जाएंगे तो योजनाओं के बारे में आपको डिटेल में मालूम चल जाएगा। तो इसमें जो what is the maximum amount, सबसे ज़्यादा अमाउंट जो लिमिट है वो कितने रुपए का है जिसको माफ़ किया जाएगा। इसका आंसर है पचास हज़ार। पचास हज़ार रुपया ही माफ़ करने की बात की गई है, मैक्सिमम है। एक स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर यानी member of legislative assembly MLA ने एक मांग की है कि क्या ऐसा जो जंगलों से कलेक्ट किया जाता है उसको फॉरेस्ट प्रोड्यूस के रूप में उसको मान्यता मिले। A state legislative assembly member of Jharkhand recently called for a declaration of what collected from forests as a forest produce. तो इसका आंसर है माइका। जो माइका जंगल से लोग कलेक्ट कर रहे हैं उसको फॉरेस्ट प्रोड्यूस का दर्जा दिया जाए, ये मांग की गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ministry of shipping is going to develop industrial cluster cum logistic park at. तो शिपिंग है, आप जानते हैं कि शिपिंग की जो बात की जाएगी तो कहाँ पर करेंगे हम लोग? कोई नदी होगी, कोई समुद्र होगा, कोई बड़ा जगह होगा, वहीं पे कर सकते हैं। तो इसका आंसर है साहिबगंज। साहिबगंज में ये इंडस्ट्रियल क्लस्टर बनाया जा रहा है और वहीं पर लॉजिस्टिक पार्क्स भी बनाए जाएंगे। इसके बारे में एक फैक्ट ये भी है कि ये इंडिया का second riverine multi modal terminal है, जो कि साहिबगंज में सितंबर 2019 में इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया था। तो ये इंडिया का second riverine multi modal terminal है। आप ध्यान रखेंगे ये गंगा नदी में बन रहा है और ये साहिबगंज में सिचुएटेड है। Recently who has been elected as the president of A A I, archery association of India के प्रेसिडेंट अभी हाल में, हाल ही में किसको चुना गया है? तो इसका आंसर है union minister of tribal affairs और झारखंड के दूसरे चीफ मिनिस्टर जो थे अर्जुन मुंडा, उनको ही चुना गया है। तो आर्चरी एसोसिएशन ऑफ इंडिया के प्रेसिडेंट अर्जुन मुंडा हैं और ये ministry of tribal affairs union minister भी हैं और दूसरे चीफ मिनिस्टर झारखंड के थे। Arjun Munda president of archery association of India बने हैं, लेकिन इन, इन्होंने हराया किसको? इस पोस्ट के लिए तो इलेक्शन हुआ होगा, इलेक्शन के बाद ये जीते होंगे तभी बने होंगे, तो किसको हराया है? तो बी भी पी राव, इस नाम के व्यक्ति को इन्होंने हरवाया और ये प्रेसिडेंट बन गए। पचपन स्टेशन जो झारखंड में है, जिसको कि फ्री वाईफाई फैसिलिटी रेलटेल जो कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया है, आप बताइए कि रेलटेल कौन सा रत्न कंपनी है? आपने सुना होगा महारत्न, मिनी रत्न, इस तरह का। तो रेलटेल कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया कैसा कॉरपोरेशन है, आप बताइए इसको कमेंट सेक्शन में। तो ये महुआ मिलन स्टेशन जो है, महुआ मिलान स्टेशन को ही जो आपका पचपन सौवां स्टेशन है, इसको ही फ्री वाईफाई फैसिलिटी दिया गया है और ये झारखंड में है। झारखंड का महुआ मिलान स्टेशन किस रेलवे जोन के अंतर्गत आता है? आंसर है east central railway. Chief justice of Jharkhand high court अभी कौन है? यह है justice Ravi Ranjan. Where was Deodhar trophy 2019 held? तो देवधर ट्रॉफी का रिलेशन झारखंड के करंट अफेयर से ये है क्योंकि ये झारखंड के जेएससीए स्टेडियम में खेला गया था, जिसमें पार्थिव पटेल की टीम विजयी हुई थी। आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि पार्थिव पटेल की टीम किसको लीड कर रही थी। इस तरह से आपका रिवीजन भी हो जाएगा और आपको मन भी लगेगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा बोरिंग होता है, बहुत ज़्यादा आपको मन लगेगा नहीं। मन लगाने के लिए आपको कुछ कुछ इसी में अपना खोज करना होगा तो अच्छा लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Second Jharkhand international film festival JIFF कहाँ आयोजित किया गया था? तो ये आयोजित किया गया था रांची में। Second Jharkhand international film festival किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया था? तो ये एक एनजीओ है, नव भारत निर्माण संघ, इसके द्वारा ये किया गया था। इसमें बहुत सारा फिल्म दिखाया गया था, झारखंड का लोकल फिल्म्स भी दिखाया गया था ताकि कला संस्कृति को आगे बढ़ाया जा सके। The Sahibganj sewerage treatment plant and Madhusudan Ghat inaugurated recently comes under which programme? ये जो दो उद्घाटन किया गया है, मधुसूदन घाट और साहिबगंज सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट, ये किस प्रोग्राम के अंतर्गत आता है? इसका आंसर है Namami Gange national mission for clean Ganga. ये नमामि गंगे के अंतर्गत ये मधुसूदन घाट और सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट बनाया जा रहा है। Who won the Laureus Sports for Good honour recently? तो एनजीओ का, एनजीओ ने जीता है, इस एनजीओ का नाम है युवा, और ये एनजीओ 2009 में दो अमेरिकन फ्रैंक गैसलर और रोज थॉम्पसन के द्वारा इसको, इसकी नींव रखी गई थी। और इसमें साढ़े चार सौ झारखंड की लड़कियां रहती हैं और फुटबॉल प्रोग्राम है, फुटबॉल खिलाया जाता है रूरल ग्रामीण क्षेत्रों की लड़कियों को और इनको जोड़ा जाता है ताकि इनका डेवलपमेंट हो सके। तो ये एक एनजीओ है युवा, इसको ही लॉरिएट स्पोर्ट्स का अवार्ड दिया गया है। Who was appointed as acting chief justice before permanent chief justice Ravi Ranjan के पहले एक्टिंग चीफ जस्टिस कौन थे? तो आंसर है हरीश चंद्र मिश्रा। इसके पहले कौन थे जिनकी मृत्यु हो गई थी, उसके बाद वो भी एक्टिंग चीफ जस्टिस थे और उनके बाद इनको एक्टिंग, एक्टिंग चीफ जस्टिस बनाया गया था। एक्टिंग मतलब आप हैं नहीं लेकिन आप उसका काम कर रहे हैं। तो आप बताइए कमेंट सेक्शन में कि इनके ठीक पहले कौन था। मुख्यमंत्री कृषि आशीर्वाद योजना को झारखंड में किसने लॉन्च किया था? इसका उत्तर है कि vice president honourable mister M Venkaiah Naidu. Chief guest of thirty third convocation of Ranchi university कौन थे? तो ये हमारे प्रेसिडेंट साहब थे रामनाथ कोविंद। जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन जो चीफ जस्टिस ऑफ झारखंड बनाए गए हैं वो कितने नंबर के चीफ जस्टिस हैं? तो ये तेरहवें चीफ जस्टिस हैं झारखंड हाई कोर्ट के। जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन जिनको बनाया गया चीफ जस्टिस ऑफ झारखंड, इनको तो कहीं से ला के बनाया गया होगा। अब बताइए आप कि इनको कहाँ से ला के बनाया गया है? तो इससे पहले ये पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट में जज के तौर पर थे वहाँ पे।
हेमंत सोरेन, जिनको कि चीफ मिनिस्टर ऑफ झारखंड की का शपथ दिलाया गया है, वो कितने नंबर के जो चीफ मिनिस्टर हैं झारखंड के? तो वो ग्यारहवें नंबर के चीफ मिनिस्टर हैं। इसके पहले उन्होंने फिफ्थ सीएम ऑफ झारखंड के रूप में 13 जुलाई 2013 से 28 दिसंबर 2014 तक कार्य किया था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप देखिए पांचवें सीएम के रूप में इन्होंने काम किया था। उस समय बीजेपी और जेएमएम की गठबंधन की सरकार बनी थी। According to Green Peace report, तो least polluted city in India कौन है? तो ये है लुंगली, जो मिजोरम में सिचुएटेड है। चैंपियंस ऑफ चेंज अवार्ड 2019 किसको दिया गया है? तो ये सीएम हेमंत सोरेन को दिया गया है। इनको ये अवार्ड पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने दिया था। ये अवार्ड इनको अपने जो दुमका और बरहेट के क्षेत्र में जो अपना काम किया था इसलिए उनको दिया गया था। अभी जब सीएम का के पद पर हेमंत सोरेन बैठे हुए हैं तो इन्होंने दोनों जगह से चुनाव लड़ा था, बरहेट और दुमका से। आप बताइए कि दोनों से जीतने के बाद कोई एक सीट इन्होंने छोड़ दिया, और वो कौन सा सीट छोड़ दिया और किस सीट के वो एमएलए हैं जिसके आधार पर उनको सीएम बनाया गया है। चैंपियंस ऑफ चेंज अवार्ड 2019 को इनको किसने दिया था? तो फॉर्मर प्रेसिडेंट प्रणब मुखर्जी ने दिया था। अब वो इस दुनिया में नहीं है। Continuous ambient air quality monitoring stations, जिसको कि सी ए ए क्यू एम एस बोला जाता है, ये बहुत सारे शहरों में लगाया जा रहा है। झारखंड में ये, ये लगाया जाएगा रांची में। झारखंड बजट 2020 किसने प्रेजेंट किया? तो ये झारखंड के वित्त मंत्री श्री रामेश्वर उरांव ने इसको प्रेजेंट किया। इंडिया में कौन सा तीसरा स्टेट है जिसने स्टार रेटिंग प्रोग्राम इंडस्ट्रीज़ के लिए शुरू किया है? इसमें रेटिंग दिया जाएगा इंडस्ट्री को, कैसे पॉल्यूटेंट्स मैनेज करते हैं। तो ये झारखंड तीसरा है। तो तीसरा है तो कोई फर्स्ट भी होगा। तो सबसे पहला कौन था? महाराष्ट्र। इसके बाद सेकंड आप कहेंगे तो सेकंड है ओडिशा। ओडिशा, महाराष्ट्र ओडिशा के बाद स्टार रेटिंग प्रोग्राम लागू करने वाला तीसरा झारखंड है। स्टार रेटिंग प्रोग्राम जो इंडस्ट्रीज़ के लिए लॉन्च किया गया है झारखंड स्टेट में, ये इम्प्लीमेंट किसके द्वारा कराया जाएगा? तो ये Jharkhand state pollution control board और यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो ट्रस्ट के साथ मिलकर ये दोनों इसको लागू करेंगे।
कौन सा ऐप रिसेंटली झारखंड गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया है जिसमें कि ई पासेस लॉन्च किया जाएगा कोविड टाइम्स में? जो कोरोना का समय था, लॉकडाउन चल रहा था, उसमें ई पासेस का बहुत ज़्यादा बोलबाला था, सब लोग पास लेकर इधर उधर हो रहे थे। तो इस ऐप का नाम था प्रज्ञाम। Who और what has been given the GI tag of Jharkhand? Jharkhand से जीआई टैग दिया गया है, दो अन्य लोगों को, अन्य चीज़ों को भी दिया गया है। उसमें झारखंड का सोहराई कोहबर पेंटिंग एक ट्रेडिशनल पेंटिंग होता है, ये दिया गया है। सोहराई कोहबर पेंटिंग को दिया गया है। सोहराई कोहबर पेंटिंग क्या है, तो सबसे पहले इसको जान लेते हैं। थोड़ा सा फैक्ट आपको बता दे रहे हैं यहाँ पर कि ये एक ट्रेडिशनल पेंट म्यूरल आर्ट है जो कि महिलाओं के द्वारा ये किया जाता है। ये ज़्यादातर हजारीबाग ज़िले में देखा जाता है। ये कोहबर पेंटिंग कब किया जाता है? जब आपका फसल पक गया हो, लोकल हार्वेस्ट मतलब फसल पक के कट रहा हो, या फिर शादी के समय में कोहबर बनाया जाता है। इसको बनाने के लिए जो आपका लोकल और नेचुरल जो मिट्टी है अलग अलग कलर का, उसको हजारीबाग में वो मिलता है, उसी को यूज करके इसको बनाते हैं कलर से रंग के। पेंटिंग में क्या क्या दिखता है, इसमें लाइंस होते हैं। इस तरह से आप देखिएगा कि ऐसे ऐसे करके लाइंस बनाए जाते हैं। यहाँ पर इस तरह से, यहाँ पर मान लीजिए कि कोई डॉट बनाया गया, एनिमल का फिगर बनाया गया, प्लांट्स का फिगर बनाया गया, और यहाँ पर भगवान के चित्र भी बनाए जाते हैं। तो सोहराई कोहबर कोहबर पेंटिंग बेसिकली एक पेंटिंग है जिसको मिट्टी से किया जाता है, या तो शादी के समय में, ज़्यादातर आप देखेंगे कि इसको शादी ब्याह के समय में ही बनाया जाता है, और इसकी पूजा भी की जाती है कोहबर पेंटिंग की। What is the helpline number for Tatpar programme? Tatpar programme के लिए हेल्पलाइन नंबर था one nine five zero. Tatpar programme किसने लॉन्च किया था और ये है क्या? तत्पर प्रोग्राम रांची डिस्ट्रिक्ट के द्वारा लॉन्च किया गया था, जिसमें कि आपने देखा होगा कि कोरोना के समय में जब लॉकडाउन लग गया तो लोग पैदल जाने लगे थे अपने घर की ओर। तो रांची डिस्ट्रिक्ट ने तत्पर प्रोग्राम शुरू किया था और 1950 में अगर आप कॉल करते तो आपको बस अवेलेबल कराया जा रहा था, बस दिया जा रहा था, तब आपको पैदल नहीं जाना पड़े। यही था रांची डिस्ट्रिक्ट का Tatpar programme. Unemployment rate of Jharkhand state क्या है, जो कि centre for monitoring Indian economy के द्वारा बताया गया है, तो ये 47.1% है, बहुत ज़्यादा है अनएम्प्लॉयमेंट रेट झारखंड में, ये नेशनल एवरेज से भी बहुत ज़्यादा है। नीलांबर पीताम्बर जल समृद्धि योजना, ये इसका एम क्या है? इसका एम है conservation of water, recharge of ground water. आपका जो पानी का संचयन करना ही इस योजना का मेन लक्ष्य है।
ये सब योजना की जो जानकारी है उसका अलग से वीडियो बना दिए हैं, उसको जाके देख लीजिएगा। बिरसा हरित ग्राम योजना का क्या एम है, तो इसमें दो लाख एकड़ जो गवर्नमेंट के पास परती ज़मीन पड़ा हुआ है उसमें जंगल लगाना, एफॉरेस्टेशन करना है, जिसमें कि प्रत्येक लाभुक को एक सौ प्लांट दिया जाएगा, फलदार पौधे दिए जाएंगे और बोला जाएगा कि इसको प्लांटेशन, लैंड वर्क और ये सब जो है मेंटेनेंस लगाने का खर्चा ये सब मनरेगा के थ्रू दिया जाएगा। वीर शहीद पोटो हो खेल विकास योजना का एम क्या है, तो इसका एम है कि रूरल जो जॉब स्कीम्स है, जो मनरेगा है, वहाँ पर स्पोर्ट्स ग्राउंड बनाया जाए। इससे क्या होगा कि लोग जुड़ेंगे और जो युवा हैं, युवा इससे जुड़कर स्पोर्ट्स ग्राउंड बनेगा तो वहाँ मिल के बनाएंगे तो वहाँ पर खेलेंगे भी, तो उनको अच्छा भी लगेगा। तो तैंतालीस सौ पंचायत में ये एक एक बनाने की बात थी। कुछ फॉरेस्ट एरिया को डाइवर्ट किया गया है, इसका एक डाटा जारी किया गया है और जो नॉन फॉरेस्ट प्रोजेक्ट होता है उसके लिए इसको इसका इस्तेमाल किया गया है। तो वो झारखंड में ग्यारह प्रोजेक्ट्स में इसका डाइवर्जन हुआ है, टोटल eight hundred sixty nine point nine nine hectare का डाइवर्जन किया गया है, जो कि फॉरेस्ट फॉरेस्ट का कोई प्रोजेक्ट नहीं है, नॉन फॉरेस्ट्री प्रोजेक्ट्स पे लगाया गया है। अर्बन पुअर के लिए जो एम्प्लॉयमेंट गारंटी स्कीम लॉन्च किया गया है झारखंड सरकार के द्वारा, उसका नाम क्या है? उसका नाम है मुख्यमंत्री श्रमिक, यानी कि शहरी रोजगार मंजूरी फॉर कामगार योजना। आप इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा। जो न्यू एडमिनिस्ट्रेटिव और एकेडमिक बिल्डिंग बनाया गया है I A R I, Indian Agriculture Research Institute, ये कहाँ है? गौरिया कर्मा हजारीबाग में। इसका नाम किसके नाम के ऊपर रखा गया है? तो डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पर इसके एडमिनिस्ट्रेटिव बिल्डिंग का नाम रखा गया है। झारखंड गवर्नमेंट ने किस बैंक के साथ एमओयू साइन किया है? पिछले बार ये क्वेश्चन आया था, आप ध्यान रखिएगा, इस बार भी आने की पूरी संभावना है कि किस बैंक के साथ ट्रैफिक का जो आपका चालान कटता है उसको किस बैंक के साथ मिलकर आप पेमेंट करते हैं। तो आंसर है H D F C bank. इसी का पेमेंट गेटवे यूज होता है और यही बैंक चालान जमा लेता है। The new state logo has come to effect from, जो झारखंड सरकार का नया लोगो है वो कब से जारी माना जाएगा, कब से इफेक्ट में माना जाएगा? तो पंद्रह अगस्त दो हज़ार बीस से। नया स्टेट लोगो कहाँ से लॉन्च किया गया था? तो आर्यभट्ट ऑडिटोरियम रांची। ध्यान रखिएगा, ये सब क्वेश्चन आने की संभावना है। Jharkhand has top the list of which category in fifth Swachh Swachh Survekshan. पांचवा स्वच्छ स्वच्छ सर्वेक्षण हुआ है, उसमें झारखंड को भी एक स्थान मिला है टॉप। तो ये कौन सा कैटेगरी में मिला है जिसमें कि सौ से कम अर, अर्बन लोकल बॉडीज हैं।
Union Minister of Finance and Corporate Affairs Nirmala Sitharaman has virtually announced the fourth edition of State Business Reform Action Plan BRAP ranking for 2018-19 which was released by Department of Industrial Promotion and Internal Trade, Ministry of Commerce Industry. In accordance with that, what is the rank of Jharkhand? तो झारखंड की रैंक यहाँ पर पांचवी है। Department for Promotion of Industries and Internal Trade DPIIT release second edition of States on Support to Startup Ecosystems 2019। ये रैंकिंग बेस्ड है providing a strong ecosystem for promoting startups, ये इसका फैक्ट है। तो इसमें झारखंड को जो अवार्ड दिया गया है वो एस्पायरिंग लीडर्स कैटेगरी में दिया गया है। मतलब ये जो डिपार्टमेंट है, department of promotion of industry और इंटरनल, ये क्या करता है, स्टार्टअप इकोसिस्टम को कैसे कोई स्टेट सपोर्ट कर रहा है, कैसे उसको हेल्प कर रहा है, कुछ टैक्स में बेनिफिट दे रहा है कि नहीं। तो उसमें जब रैंकिंग किया गया तो देखा गया हरियाणा, झारखंड, पंजाब, तेलंगाना, उत्तराखंड, नागालैंड, ये सबको एस्पायरिंग लीडर्स कैटेगरी में डाला गया है। अभी तो ये नहीं कर रहे हैं, लेकिन हाँ, इन recently Haji Hussain Ansari passed away due to cardiac arrest. Haji Hussain Ansari की मृत्यु हो गई कार्डियक अरेस्ट से, हृदय गति अचानक से रुक जाने से इनको कोरोना हुआ था, कोविड की बीमारी हुई थी। ये कौन थे? तो ये अल्पसंख्यक कल्याण मंत्रालय थे, ministry of minority welfare of Jharkhand थे। इनके बारे में क्वेश्चन आ सकता है, कुछ फैक्ट्स हैं बता देते हैं आपको कि ये अपने पॉलिटिकल कैरियर नाइनटीन एटीज़ में कांग्रेस के साथ शुरू किए थे और बाद में इन्होंने जे एम एम ज्वाइन कर लिया था। ये चार बार उन्नीस सौ पंचानवे, दो हज़ार, दो हज़ार नौ और दो हज़ार उन्नीस एम एल ए थे मधुपुर असेंबली से। ये देवघर में पड़ता है। जे एम एम कैंडिडेट के रूप में ये चुने गए थे। दो हज़ार चार में ये लीडर ऑफ ओपोजिशन भी थे। इन्होंने हाजी कमेटी जो झारखंड का दो हज़ार दस में इस, इसके चेयरमैन के रूप में इन्होंने काम किया है। मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी वेलफेयर अक्टूबर दो हज़ार दस में इनको बनाया गया था। He was appointed as Ministry of Minority Welfare and Registration Department in January दो हज़ार दस। तो ये फैक्ट्स हैं। अब पिछला क्वेश्चन आपको याद होगा तो ऐसा क्वेश्चन आता है तो आप देख लीजिएगा इसको। यूनियन मिनिस्टर रविशंकर प्रसाद एक स्पेशल स्टैम्प उन्होंने रिलीज किया है एक पूजा को डेडिकेट करते हुए, जो पूजा तो है बिहार का लेकिन झारखंड में भी बहुत ज़्यादा प्रचलित है। तो ये है my stamp on Chhath Puja. इन्होंने वर्चुअली इसको ऑनलाइन किया था, इसका उद्घाटन या जारी किया था। ये आपका मिल जाएगा आपको पोस्ट ऑफिस में।
किस स्टेट ने डिसाइड किया है कि ट्राइबल प्राइड डे मनाया जाएगा 15 नवंबर 2020 को, जिसमें कि बिरसा मुंडा की बर्थ एनिवर्सरी के रूप में? ये कौन सा ऐसा स्टेट है जिसने ऐसा मनाने की बात की है? तो ये मध्य प्रदेश है। सो, हमने झारखंड के करंट अफेयर्स को रिवाइज करने का जो ये पहला सीरीज़ है इसको बनाया है, आप इसको देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। So thank you for watching this class. Keep learning and always stay motivated. Thank you.